21 दिसंबर को फ्रांस की राजधानी पेरिस से करीब 150 किलोमीटर दूर एक एयरपोर्ट पर एक विमान को रोका गया था। लीजेंड एयरलाइंस नाम के रोमानियन कंपनी का ये प्राइवेट एयरक्राफ्ट था और इसमें 303 पैसेंजर्स थे। इस विमान को रोका गया क्योंकि फ्रांस की अथॉरिटीज़ को लगा, एयरपोर्ट अथॉरिटीज़ को वहाँ पे लगा, उनको टिप ऑफ मिला था कि इससे human trafficking हो रही है और इसमें 303 भारतीय नागरिक थे। तो भारत में भी एक तरीके से हड़कंप मच गया कि ये क्या हुआ। ये विमान दुबई से मध्य अमेरिका के निकारागुआ नाम के एक देश में जा रहा था और फ्रांस की अथॉरिटीज़ को एक डाउट था कि शायद ये human trafficking हो सकता है और बाद में निकारागुआ से मेक्सिको की बॉर्डर क्रॉस कर ये अमेरिका में जाना चाहते थे और क्या ये हो रहा है। उसके बाद चार दिन तक तफ्तीश चली और चार दिन की तफ्तीश के बाद आज सुबह करीब चार बजे के आसपास इस तीन सौ तीन में से दो सौ छिहत्तर भारतीय नागरिक वापस अपने देश, अपने घर घर पहुंच गए हैं। इसके पीछे क्या कारण है, क्या वजह है, क्या तफ्तीश हो रही है, इसके बारे में अब तक आधिकारिक कोई भी जानकारी नहीं गई। जो अब तक फ्रांस की मीडिया ने वहां की अथॉरिटीज़ के हवाले जो भी रिपोर्ट किया है वो हमारे सामने है कि 303 लोग थे, human trafficking का एक संशय, डाउट उनके मन में था, उनकी तफ्तीश हो गई, इंट्रोगेशन हो गई और दो लोगों को उन्होंने पकड़ा भी था उसमें से। और फिर आगे क्या हुआ, भारत की जो दूतावास है फ्रांस में, उन्होंने ट्वीट करके ये कहा है कि फ्रांस की अथॉरिटीज़ और भारत की अथॉरिटीज़ ने जो भी कहा उनके लिए वो उन्हें धन्यवाद देते हैं और ये सब लोग जो है उनके वापस आने को रास्ता जो है वो अब साफ हो गया है और वो वापस आ भी गए। लेकिन वो यहाँ पे आने के बाद कुछ घंटों तक, हम भी यहाँ पे एयरपोर्ट पे थे, कई घंटों तक उनसे बात हो रही थी। ऐसा ये पता चला कि कुछ इंडियन इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज भी उनसे बात कर रही है, जानकारी ली कि इसके पीछे के कारण क्या है। कई सारे सवाल जो है वो अभी भी मन में है जिनके जवाब अभी तक नहीं मिले हैं। सबसे अहम जवाब, क्या ये जो human trafficking का एंगल इसमें आ रहा है कि वाकई ऐसा ही कुछ ये मामला था और कोई ये बिना परमिशन एक human trafficking लेबर के लिए वहां पे हो रहा था या नहीं हो रहा था। मेक्सिको की बॉर्डर से अमेरिका में जाने वाला जो एक माइग्रेशन है वो हम सबको पता है, क्या उसकी उसका ये कोई हिस्सा था जैसी खबरें मीडिया में, खासकर फ्रांस के मीडिया में आई थी। आ, उसके बाद अगर उनको तफ्तीश कर कर वापस भेज दिया है इंक्वायरी के बाद फ्रांस ने वापस, तो क्या ये human trafficking का एंगल पूरी तरह खत्म हो चुका है? ये भी पूरी तरह से साफ नहीं हो पाया है। दूसरी बात, क्या इनके पास सारे वीज़ा डॉक्यूमेंट्स थे जो भी उस देश में जाने के लिए उनके पास ज़रूरी होने चाहिए थे, क्या वो उनके पास थे? अगर वो उनके पास थे तो उनके उन्हें वापस India में क्यों डिपोर्ट किया गया, उन्हें वापस क्यों भेजा गया, ये भी सवाल अभी तक कायम है। उसके बाद क्या इसमें कोई इनकी आर्थिक या फिर जो इकोनॉमिक फंसाना होता है, ऐसा कोई चीज़ हुई है क्या? उनको कोई आमिष दिखाकर, इनको कोई आ, काम वहाँ पे दिखाकर उनको यहाँ से वहाँ तक ले जाया गया था, इसमें कोई मिडिलमैन है, ये भी पता करने की ज़रूरत है। लेकिन आधिकारिक तौर पर किसी भी इंडियन इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज का अभी तक बयान नहीं आया है। आ, हमने कुछ लोगों से बात करने की कोशिश की कि तीन चार घंटे तक वो अंदर थे। लैंड होने के बाद आ, कुछ लोग ये बताया जाता है कि अपने अलग अलग शहरों में, राज्यों में जाते हैं, तो वो आ, कुछ दूसरे फ्लाइट्स लेके चले गए, कुछ यहाँ से बाहर आके गए। एक हरियाणा का एक ग्रुप था जिनसे हमने बात करने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो बिल्कुल मीडिया से बात करने के लिए तैयार नहीं थे, थोड़े नाराज़ थे, डरे हुए भी थे, आ, कोई से भी कैमरा से वो बात करने के लिए तैयार नहीं थे, तो बिना बात किए वो चले जा रहे थे। कुछ लोगों से हमने वैसे भी ऑफ रिकॉर्ड बात करने की कोशिश की, उनमें से एक युवक से हमें पता चला कि वो 28 नवंबर यानी नवंबर की आखिरी हफ्ते में दुबई गया था। फिर उनको वहाँ पे उनके पास, उसका ये दावा है कि उसके पास सारे डॉक्यूमेंट्स थे और उसको वहाँ पे काम के लिए जाना था, लेकिन आगे उसने कुछ भी कहने से मना कर दिया और वो चला गया। कोई भी बात करने के लिए तैयार नहीं, ना कैमरे पे आने के लिए तैयार नहीं, इसलिए ये सवाल जो है वो अभी भी कायम है। इसमें आखिरकार ये क्या वजह है और कितनी तादाद जो है वो इस तरीके से विदेशों में जा रही है, क्या इसके इस, इसके पीछे कोई नेक्सस है? कई सारे सवाल हैं जिनके जवाब अभी भी मिलने बाकी हैं।